Hello everyone, welcome back to my channel MakeLifeCreative. तो आज की इस वीडियो में मैं इस साड़ी का रीयूज़ करने वाली हूँ। बहुत ही प्यारी सी साड़ी है और इसमें कुछ इस तरीके का गोल्डन सा बॉर्डर दिया हुआ है दोनों साइड में, और इसका फैब्रिक जो है ना वो चंदेरी कॉटन में है। तो इस कॉटन साड़ी का मैं रीयूज़ करके बहुत ही प्यारा आउटफिट क्रिएट करने वाली हूँ। तो इस तरीके से पहले हम साड़ी को पूरा खोल करके देख लेते हैं कि किस तरीके की साड़ी है। वैसे तो ये पूरा ऑल ओवर सेम इसी तरीके से है, इसमें दोनों साइड में बॉर्डर दिया हुआ है और ये इसका आंचल का पोर्शन है। तो जो भी ड्रेस बना रही हूँ ना, तो इसमें ये आंचल जो है वो मैं नहीं यूज़ करूँगी क्योंकि मुझे कुछ खास पसंद नहीं आ रहा है। और इस तरीके से इसमें बहुत प्यारा सा बॉर्डर दिया हुआ है। तो इस तरफ ना एक तरफ में इसका ब्रॉड बॉर्डर है, जैसे ब्लू लाइंस तीन ही दी हुई है, और दूसरे साइड में ब्लू लाइंस जो है वो फोर दी हुई है। तो एक तरफ का इसका बॉर्डर जो है थोड़ा सा ब्रॉड है। तो यहाँ पर जितनी कुर्ती की लेंथ हमें चाहिए उसके अकॉर्डिंग मैंने मार्क कर लिया है। साथ में मैंने स्टिचिंग मार्जिन भी इसमें ऐड किया है और यहाँ पर कट कर लेंगे। तो अब यहाँ पर दोनों साइड के बॉर्डर को हम मेज़र करेंगे, ठीक है। तो दोनों साइड के बॉर्डर को अटैच करके यहाँ पे मैं कुर्ती का फ्रंट बनाऊंगी। तो उसके अकॉर्डिंग हम अपना थोड़ा सा फैब्रिक बढ़ाते हुए जितना हमें हमें फ्रंट के लिए चाहिए, तो थोड़ा सा मार्जिन बढ़ाते हुए मैं यहाँ पर कट कर लूँगी दोनों साइड के बॉर्डर को। तो इस तरीके से एक साइड पे मैं डेढ़ इंच पर मार्क कर रही हूँ। तो पूरे में हम इसी तरीके से डेढ़ इंच पर मार्क करेंगे और उसके बाद कट कर लेंगे। तो इसे मैंने कट कर लिया है, अब इसे साइड में रखते हैं। फिर दूसरा बॉर्डर जो है उसमें भी मैं सेम इसी तरीके से यहाँ टू इंच पर मार्क कर रही हूँ और उसके बाद इसे भी कट कर लेंगे। तो यहाँ पर दोनों साइड के बॉर्डर को जो मैंने कट किया है ना, तो उसमें दोनों को स्टिच करके अगर ज्वाइंट करते हैं तो 42 इंच तक हमारा आना चाहिए। उसी के अकॉर्डिंग मैंने कट किया है। अब ये दोनों बॉर्डर के बीच का जो पोर्शन है ना, इसे हम कुर्ती का बैक बनाएंगे, बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। इसे मैं पहले साइड में रख लेती हूँ। अब इन दोनों बॉर्डर्स को हम लेंगे। तो इस तरीके से बीच में हमारा थोड़ा सा एक लाइन मिस हो रहा है, तो यहाँ पर इस तरीके से हम इसे थोड़ा सा कट कर लेंगे एक साइड से, ताकि बिल्कुल हमारा फिनिशिंग के साथ ये दिखे, ऐसा ना लगे कि बीच से मैंने जॉइंट किया है। उसी के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर कुर्ती का फ्रंट बनाऊंगी।
तो यहाँ पर ये स्ट्राइप मैंने कट कर लिया है, इसे भी मैं यूज़ करूँगी इसमें, आगे मैं आपको दिखाती हूँ। तो चलिए अब इसे जॉइंट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने जॉइंट कर लिया है। अब इसके ऊपर से ना मैं टॉप स्टिच लगा रही हूँ ताकि ये फिनिशिंग के साथ दिखे। तो इस तरीके से फ्रंट के लिए मैंने फैब्रिक रेडी कर लिया है और ये हमारे बैक का पार्ट है। तो इन दोनों को एक दूसरे के ऊपर बराबर से रखते हुए हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे और अब हम कुर्ती की मार्किंग करेंगे। तो बिल्कुल बराबर करते हुए हम इसे इसके ऊपर रखना है। यहाँ पर एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने ज़्यादा नहीं लिया है, तो इस तरीके से इसे अच्छे से सेट करेंगे। सबसे पहले ऊपर एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं फैब्रिक को सीधा करने के लिए। उसके बाद यहाँ पर सेवन इंच पर मैं मार्क करूँगी शोल्डर के लिए और सेवन इंच पर आर्म होल। उसके बाद यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव इंच से मैं यहाँ पर कर्व दे दूँगी और उसके बाद बस्ट का हमारा जो भी है उस, उसका फोर्थ पार्ट करेंगे, प्लस वन इंच उसमें एक्स्ट्रा स्टिचिंग का ऐड करेंगे। तो यहाँ पर साढ़े दस इंच पर मैंने मार्क कर लिया है। तो बस्ट से सेवन इंच नीचे हम वेस्ट की मार्किंग करेंगे। तो वेस्ट के लिए मैंने जो है नाइन पॉइंट फाइव इंच पर मार्क किया है और उसके बाद यहाँ से सेवन इंच नीचे हम हिप की मार्किंग करेंगे। तो हिप के लिए भी मैंने हिप का fourth part plus one inch extra stitching margin लिया है। अब तीनों पॉइंट्स को इस तरीके से ज्वाइन कर देंगे और उसके बाद यहाँ पर नेक के लिए मार्क करेंगे। तो नेक की विड्थ मैंने थ्री इंच ली है और बैक के नेक के लिए मैं यहाँ पर थ्री इंच पर मार्क कर रही हूँ। और इस तरीके से स्क्वायर बनाएंगे और राउंड शेप दे देंगे। और इसके बाद फ्रंट की नेक की भी मार्किंग कर लेते हैं। तो फ्रंट नेक मैं सिक्स इंच बना रही हूँ और इस तरीके से मार्क कर लेंगे और कर्व ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद हम अपना शोल्डर जो है वो हाफ इंच डाउन मार्क करेंगे। फ्रंट आर्म होल के लिए मैं यहाँ पर वन इंच अंदर की तरफ मार्क करके इस, इस तरीके से लाइन ड्रॉ करूँगी और उसके बाद यहाँ इस तरीके से कर्व कर लेंगे। इसके लेंथ को भी हम मेज़र करके एक बार देख लेते हैं। तो लेंथ यहाँ पर जो है मेरी कुर्ती का ये आ रहा है फोर्टी फोर इंच पर। तो इसका रेडी लेंथ जो है मैं फोर्टी टू इंच पर रेडी करूँगी कुर्ती की लेंथ। तो इस तरीके से नीचे से भी हम सीधा कर लेंगे फैब्रिक को। तो अब कुर्ती के बैक साइड की हम पूरी में कटिंग कर लेते हैं। तो पहले बैक की कटिंग करेंगे।
बैक की कटिंग करने के बाद बैक पार्ट को हम अलग करेंगे। उसके बाद फ्रंट नेकलाइन और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर लेंगे। तो इस तरीके से हमारे कुर्ती के दोनों साइड की कटिंग हो गई है। तो अब यहाँ पर हम एक साइड का शोल्डर इस तरीके से एक दूसरे की तरफ रखते हुए, सीधे के साइड अंदर रखते हुए एक तरफ का शोल्डर स्टिच करेंगे। और उसके बाद ये मैंने क्रॉस में पट्टी ली है बायास स्ट्रिप, तो इससे हम अपने नेकलाइन को फिनिशिंग करेंगे। तो चलिए मशीन पर चलते हैं। तो पहले हम शोल्डर को स्टिच कर लेते हैं इस तरीके से। शोल्डर स्टिच करने के बाद अब हम इसकी नेकलाइन को फिनिश करेंगे। तो यहाँ पर सीधे साइड में हम इस पट्टी को रखेंगे। दोनों का सीधा साइड एक दूसरे के ऊपर है और इस तरीके से वन फुट की दूरी में हम स्टिच कर लेंगे। पूरा स्टिच होने के बाद एक्स्ट्रा स्ट्राइप को हम कट कर लेंगे। यहाँ से भी ट्रिम कर लेते हैं। अब उसके बाद ये जो हमारे स्ट्रिप था ना, उसे इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे, थोड़ा सा फोल्ड कर लेंगे रॉन्ग साइड में ही, और पूरे में स्टिच कर लेंगे। तो ये भी मैंने स्टिच कर लिया है। अब इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे सीधे के साइड से और एक टॉप स्टिच लगाएंगे ऊपर से फिनिश्ड लुक के लिए। इस तरीके से ना बहुत इजीली हमारा नेकलाइन जो है वो कंप्लीट हो जाता है और इसमें लुक भी बहुत प्यारा आता है। तो इस तरीके से मैंने टॉप स्टिच भी लगा लिया है। उसके बाद वन फुट की दूरी से हम एक और स्टिच लगाएंगे इसके साइड में। इस तरीके से हमारा नेकलाइन पूरा कंप्लीट हो गया है। अब कुर्ती को रॉन्ग साइड में टर्न करते हुए हम दूसरा शोल्डर भी स्टिच कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारी कुर्ती का नेकलाइन कंप्लीट हो गया है, शोल्डर से भी ये स्टिच हो गया है।
तो यहाँ पर ये जो है ना, हम बायस स्ट्रिप से ही, जो क्रॉस स्ट्रिप है हमारे पास, उससे अपने आर्म होल को भी कंप्लीट कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पे साइड का स्टिच लगा लेंगे, जैसे नॉर्मली हम सूट में करते हैं। और उसके नीचे के साइड में जैसे नॉर्मल सूट में हम दो बार इस तरीके से फोल्ड करते हुए स्टिच करते हैं ना, वैसे ही पूरे में स्टिच लगा लेंगे, फ्रंट में और बैक के साइड में भी। तो इस तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये कंप्लीट कर लिया है। तो इस तरीके से स्लीवलेस कुर्ती हमारी रेडी हो गई है। अब इसके ऊपर मैं एक जैकेट बनाऊंगी क्योंकि ये बहुत ही ट्रांसपेरेंट है। ठीक है, इस साड़ी में कोई भी मुझे अलग से फैब्रिक लेने का मन नहीं था, तो इसीलिए मैंने इस तरीके से ये जैकेट के साथ रेडी किया। इसे साइड में रखते हैं। अब यहाँ पर साड़ी का ही फैब्रिक मैंने डबल फोल्ड करके ले लिया है। इसे एक बार और फोल्ड करेंगे और जैकेट की मार्किंग करेंगे। तो जिस तरीके से मैंने कुर्ती में मार्किंग की थी, सेम उसी तरीके से मैं इस जैकेट के लिए भी मार्किंग करूँगी। पूरी जैकेट की भी मार्किंग कर ली है। अब यहाँ जैकेट का जो फ्रंट साइड है ना, वो ओपन रहेगा, तो उसके लिए यहाँ पर पूरे में मैं वन इंच पर मार्क कर लूँगी इस तरीके से। फ्रंट आर्म होल की भी मार्किंग कर लेंगे इस तरीके से। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो वो पहले हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। बैक पार्ट की कटिंग हो गई है। अब बैक पार्ट को हम रिमूव कर लेते हैं। यहाँ पे छोटे-छोटे कट्स बना लेती हूँ मैं, ताकि Stitching के टाइम पे इजी रहे। बैक पार्ट को हटाने के बाद यहाँ पर फ्रंट का जो मैंने मार्क किया था, नेकलाइन और आर्म होल, उन दोनों को कट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर फ्रंट से जो मैंने वन इंच पर मार्क किया था उसे भी हम कट करके अलग कर लेंगे। तो हमारे फ्रंट पार्ट की भी कटिंग हो गई है। तो ये इस तरीके से आएगा फ्रंट का और ये हमारा बैक पार्ट का। तो दोनों की शोल्डर से हम Stitching कर लेंगे, सीधा साइड अंदर को रखते हुए। उसके बाद हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो स्लीव्स के लिए यहाँ पर मैंने फैब्रिक को फोर फोल्ड में किया है और जो हमें फैब्रिक चाहिए उसे हम कट करके अलग करेंगे। तो यहाँ पर एक साइड का बॉर्डर जो है वो हमारा थोड़ा सा कम ब्रॉड था, तो उसी के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ मार्किंग कर ली है। तो यहाँ पे 21 इंच पर मैं मार्क कर रही हूँ। यहाँ पे स्लीव्स की लेंथ में 19 इंच तैयार रखूँगी।
तो मैंने जो आर्म होल लिया था सेवन इंच तो उसे टू पॉइंट फाइव इंच बढ़ा करके मार्क कर रही हूँ मैं यहाँ पे नाइन पॉइंट फाइव इंच पे। और इस तरीके से हम थ्री इंच पर मार्क करेंगे और इस तरीके से कर्व का शेप देंगे। उसके बाद यहाँ सिक्स इंच पर मैं मार्क करूँगी और ये इस तरीके से मार्किंग कर लेंगे स्लीव्स की। यहाँ थोड़ा अंदर की तरफ़ करके आ, करने से होता है ना कि हमारी फिटिंग बहुत अच्छी आती है। इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो स्लीव्स की कटिंग करने के बाद यहाँ पे फ्रंट का जो स्लीव्स होता है उसकी शेप मैं दे दूँगी। उसके बाद फ्रंट के स्लीव्स पर हम टिक्का मार्क कर लेंगे, उसे हमें याद रहेगा कि ये फ्रंट का है। तो यहाँ पर देखिए मैंने शोल्डर भी जॉइंट कर लिए हैं, उसके बाद मैंने स्लीव्स भी अटैच कर लिए हैं इसमें जैकेट में। तो अब जो हमारा नेक लाइन है ना, उसे हम बायस स्ट्रिप से ही कंप्लीट करेंगे पूरे में इस तरीके से। और उसके बाद ये हमारा फ्रंट का जो है जैकेट जहाँ से ओपन रहेगा, उसके लिए ये मैंने गोल्डन वाले स्ट्राइप्स को साड़ी से ही कट कर लिया है। और इससे मैं इसको स्टिच करने के बाद सीधे साइड में इस तरीके से टर्न करके और फिनिश करूँगी। उसके बाद हम अपने जैकेट में स्लीव्स को भी इस तरीके से डबल फोल्ड करके स्टिच कर लेंगे। पूरे में दोनों स्लीव्स में हमें इसी तरीके से करना है। उसके बाद साइड की भी फिटिंग कर लेंगे हम। पूरे ऊपर से नीचे तक हमें स्टिच करना है स्लीव्स के साथ। उसके बाद हमारे कुर्ती का बॉटम बचता है तो कुर्ती के बॉटम को भी हम डबल फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए, मैंने अपनी जैकेट को पूरा स्टिच कर लिया है, इसकी नेकलाइन और इसके फ्रंट में भी ये स्ट्राइप मैंने इस तरीके से अटैच किया है। साइड की फिटिंग भी दे दी है, स्लीव्स भी कंप्लीट कर लिए हैं डबल फोल्ड करके और नीचे से भी मैंने इसे फिनिश कर लिया है। तो इस तरीके से हमारा बहुत ही प्यारा ये जैकेट भी कंप्लीट हो गया है। एक ही साड़ी से मैंने एक स्लिप, स्लीवलेस मतलब स्लीवलेस कुर्ती और ये जैकेट रेडी कर लिए हैं। अभी भी साड़ी का कुछ फैब्रिक जो है वो बचा हुआ है। तो ये है इसका फाइनल लुक। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इस तरीके से मैंने ज़ीरो कॉस्ट में ये बहुत ही प्यारा सा कुर्ती क्रिएट कर लिया है। Thank you for watching. See you soon in my next one. Bye bye.